भारतिया राश्चे कॉंग्रेस के 85 महादिवेशन में आये हुए देश भर के आप तमाम परतिनीधियों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूँ और जो हमारी संचालन समेती है उसको विशेश रूप से आभार विक्त करता हूँ कि आपने मुझे इस 85 महादिवेशन में बोलने क मुका दिया है मेरी आवाज जहां तक पहुँच रही है आप तमाम कॉंग्रेस पार्टी के एक-एक कारिकरता को मीडिया के माध्यम से सोशल मीडिया के माध्यम से जो हमारे देश के लोग 85 महादिवेशन से जुड़े हुए हैं आप सबका ही मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूँ आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों सबसे पहले मैं एक नौजवान होने के नाते भारतिया राष्टिये कॉंग्रेस की जो मौझूदा स्टेरिंग कमीटी है उसने जो संबिधार में एक संसोधन किया है कि पार्टी पर्तिमिधित्यु में हर एक अस्तर पर पचास वर्ष से कम उम्र के विक्ति को पचास प्रतिसक तक सीट जो आरक्षित किया गया है मैं इस देश के नौजवानों के बिहाफ पर भारतिया राष्टिये कॉंग्रेस को कोटी-कोटी धन्यवाद करना चाहता हूँ दोस्तों मैं समझता हूँ कि एक महतपूर्ण रेजिलूशन है महतपूर्ण रेजिलूशन इसलिए है कि आप सब जानते हैं कि भारत दुनिया का सबसे नौजवान देश है दुनिया का हर पाचवा नौजवान कोई न कोई भारतिय है ऐसे वक्त में देश की दशा क्या होगी देश की राजनीती क्या होगी समाज का स्वरूप क्या होगा और हमारे आने वाले भविस्व का मुस्तक्बिल क्या होगा इसको इस देश का नौजवान तया करेंगे क courtroom Party न इस बदलाओ को महसूस किया है उसके लिए अपने बरिस्ट नित्रित को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं दोस्तों आग जब राइपूर में देश की सबसे पुरानी पार्टी उसका पचास जिवा महादिवेशन हो रहा है तो हमारे सामने कुछ महत्पुर्न सवाल है और उन्हीं महत्पुर्न सवालों पर चर्चा करने के लिए यह हमारा डिसकसन हो रहा है यह प्लेनरी सेशन हो रहा है और यहां मैं आपके बीच मौजूद हूँ हमारे देश के एकॉनमिक आर्थिक और राजनितिक रेजिलूशन क्या होना चाहिए उसके संबंध में कुछ बातें रखने के लिए सबसे पहली बात तो हमको यह समझना चाहिए देश की अर्थ विवस्था देश के लोगों को अज नजर अंदाज करके नहीं चल सकती है कोई भी ऐसी आर्थिक नीती जिसमें देश के लोगों को नजर अंदाज किया गया है वो आर्थिक नीती देश की आर्थिक नीती नहीं हो सकती है और आज हम जिस मोर पर खड़े हैं हम देख रहे हैं कि नारा देश का लगाया जाता है नाम देश का लिया जाता है और तिजोरियां दोस्त की भड़ी जाती है ऐसी आर्थिक नितिया आज देश के अंदर लाई जा रही है मेरा एक सीधा सवाल है इस देश के हुक्मरानों से कॉंग्रेस पार्थी का एक काम कारिकरता होने के चलते कि ऐसी कौन सी ऐसी निति है कि देश गरीब हो रहा है हमारा आर्थिक आंकरा हमको बताता है कि देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी है आज के वक्त में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां बेरोजगारी सर्चर करके बोल नहीं रही है आप तमाम सरबे उठा करके देख लिजिए लगातार अमीर और गरीब की खाई बढ़ती जा रही है इस देश के संसाधनों पर मुठी भर लोगों का कबजा होता जा रहा है वैसी परिस्थिती में जो देश की संकलपना है जिसको महात्मा गांधी ने देखा है जिसको मुलाना अबुलकलाम आजाद ने देखा है जिसको सुवास चंदर बोस ने देखा है जिसको सिर्मत इंद्रा गांधी ने देखा जिसको चड़िया राजीव गांधी ने देखा जिसको इस देश की संबिधान ने इस रूप में वर्नित किया है कि देश देश के लोगों से बनता है जब देश देश के लोगों से बनता है तो आप मुझे बताईए कि देश कैसे गरीब हो रहा है और देश के दो-चार पूंजी पती कैसे अमीर हो रहे है यह कौन सी यह जादू की छड़ी है जो मौझूदा सरकार चला रही है आप मुझे बताईए कि आम लोगों की आमदनी घटी जा रही है और देश के एक दो पूंजी पती दुनिया के अमीरों की सूची में जाकर के सुमार हो जाते हैं मैं यहां यह बात असपस्ट कर देना चाहता हूँ हमारी पार्टी अमीरों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी पूंजी पतियों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी उद्योग धंदों के खिलाफ नहीं है हमारी पार्टी उद्योग पतियों के खिलाफ नहीं है लेकिन हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं जहां आम लोगों के पास रोटी नहीं हो और प्रधान मंत्री के पास चलने के लिए सारहे 8000 करोड का बिमान हो हम ऐसा देश नहीं चाहते हैं कि इस देश के आम लोगों के हाथ में सिख्षा नहीं हो कलम नहीं हो स्लेट नहीं हो कम्प्यूटर नहीं हो मोबाल नहीं हो और इस देश की जो सरकारी संपत्तियां है BSNL BSNL के बारे में क्या कहा गया BSNL के बारे में कहा गया BSNL का मतलब होता है भाई साहब नहीं लगेगा अरे भाई साहब नहीं लगेगा तो आप मुझे बताईए कि जीओ धन धना धन कैसे करेगा यह सवाल आज इस देश के सामने खड़ा है सरकार क्या करेगी यह सवाल मैं पूछना चाहता हूँ इस देश के निति निर्माताओं से कि अगर एर इंडिया नहीं होगा जब देश में नहीं होगा एर इंडिया तो आप बताईए क्या करेंगे जोतिरादित सिंधिया जब एर इंडिया नहीं होगा जब रेलवे नहीं होगा जब बिये सेनल नहीं होगा तो मैं कहता हूँ कि इस देश में मंतरी की क्या जरूरत है जब देश में जनता नहीं होगी तो फिर इस देश में सरकार की क्या जरूरत है जब देश में स्कूल नहीं होगा अस्वताल नहीं होगे सरके नहीं होगी तो आप मुझे बताईए कि फिर संसत की क्या जरूरत है इस देश की जो पूरी की पूरी संकल्पना है उस संकल्पना को आज एक बार फिर से कॉंग्रेस के राष्ट्रिय महादिवेशन में पुनर विचारित करने की जरूरत है देश का मतलब होता है देश में रहने वाले लोग डीडी नेशनल पर एक कारिक्रम आया करता था नहरू जी की किताब है Discovery of India Discovery of India के एपिसोड में नहरू जी आम लोगों से पूछते है कि बताईए कौन है भारत माता किसको भारत माता कहते हैं भारत माता इस देश में रहने वाले लोग है जब हम भारत माता की जै बोलते है तो भारत माता की जै बोलने का मतलब है इस देश के 140 करोर लोगों की जै और 140 करोर लोगों की जै का मतलब है कि 140 करोर लोगों के हाथ में पढ़ाई हो 140 करोड लोगों के लिए रोजगार की विवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए इलाज की विवस्था हो 140 करोड लोगों के लिए चलने के लिए सरकें हो गारियां हो, रेलेवे हो, हवाई जहाज हो और आपने देखा कि देश में कुछ लोग लोकतंत्र को अपनी बपोती समझ लिये हैं अभी जब मैं हवाई जहाज की बात कर रहा था तो मुझे दिल्ली एरपोर्ट याद आ गया दिल्ली एरपोर्ट पे भारी जो है सिकुरिटी फोर्स आई थी हमारे एक नेता को गिरफ्तार करने के लिए तो मैं दिल्ली में बैठे हुए हुक्मरानों को इस महाधिवेशन के माध्यम से कहना चाहता हूँ आपको मालूम नहीं है भारतिय राष्टिय कॉंग्रेस का इतिहास आपके पुर्खों ने जिन अंग्रेजों की चापलूसी की थी उन अंग्रेजों से लड़कर के हमने इस देश को आजादी दिलाई इस बात को याद रखिएगा ना आपके जेल से डरेंगे ना आपके मुकदमे से डरेंगे ना आपकी लाठियों से डड़ेंगे ना आपकी गोलियों से डड़ेंगे भारतिया रास्ट्रिय कॉंग्रेस इस देश की पार्टी है और इस देश के हकुक के लिए लड़ती रहेगी इस बात को याद रखियेगा और आज के समय में जो आर्थिक लूट की नीतियां चल रही है कि प्राइवटाइजेशन आफ प्रॉफिट और सुसलाइजेशन आफ लॉस फाइदा होगा तो अदानी का और नुकसान होगा तो एलाइसी का ये हम नहीं चलने देंगे इस बात को आप याद रखियेगा फाइदा होगा तो पर्णान मंद्री जी का दोस्त का और नुकसान होगा तो इस देश के आम लोगों का पैसा जो SBI में पड़ा हुआ है उसका ये हम नहीं चलने देंगे इस बात को याद रखियेगा इसलिए हमारा political और economic resolution ये है कि भारतिय राश्टिय कॉंग्रेस इंडियन constitution का safe guard है हम इंडियन constitution के पहरेदार हैं हम इंडियन constitution के असली चोकीदार हैं इस बात को याद रखिएगा और इंडियन constitution इस बात को resolve करता है we the people of India और यह जो we the people of India है इस में इस देश में रहने वाले वो तमाम लोग चाहे हिंडू हो, मुसल्मान हो, सिख हो, इसाई हो, जैन हो, पार्सी हो, बुद्धिस्ट हो या वैसे भी लोग जो किसी धरम को नई मानते हैं वो सब भारत के लोग हैं और उनके हखूक के लिए, उनके अधिकार के लिए कल्यानकारी राज की अवधार्मा को बचाय रखने के लिए बारत ये रास्ट्य कॉंग्रेस संघर्ज करेगी और यही जो पॉलिटिकल रेजिलूशन है कि हम देश के लोगों के बुनियादी सवालों के लिए रोजी, रोटी, कपरा, मकान, सिक्छा, स्वास, सरक, बिजली, पानी और इस देश के संबिधान के लिए संघर्ज करते रहेंगे इसी आसा और उम्मीद के साथ आप तमाम सम्मानित मंच और आप तमाम परतिनिधियों का एक बार पुना स्वागत करके अपनी बात को खत्म करूंगा शुक्रिया, इनकलाब जिंदाबाद, जै हिंद, जै भारत, जै कॉंग्रेस धन्यवाद कनाई कुमार जी अभी अन्रोद करूंगा ववन केरा जी आए वो आपको संबोदित करे